नमस्कार दोस्तों, Khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जेएसएससी के बिहेवियर से परेशान हो गए हैं। ये एग्ज़ाम्स अनाउंस करता है, फॉर्म भरवाता है, लेकिन एग्ज़ाम नहीं लेता है। तो एक बार एसएससी की तरफ भी ध्यान दीजिए। ये सेंट्रल गवर्नमेंट का है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का वैकेंसी है, वहाँ के लिए ये कर्मचारी चयन करता है। इसने सीजीएल के लिए, मतलब कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किया है। आगे इसका जो पोस्ट है वो जानने के पहले इसका जो शेड्यूल है वो जान लेते हैं, मतलब कब कब क्या करना है, डेट्स क्या हैं इसके। Date for submission of online application 17 सितंबर 2022 से 8 अक्टूबर 2022 तक, ठीक है, मतलब कल से, कल से शुरू होगा, 8 अक्टूबर तक ये जाएगा। Last date and time for receipt of online application 8 अक्टूबर 2022 को ये लास्ट है, रात के 11 बजे तक। रात के 11 बजे तक ये लास्ट है, उसके बाद अप्लाई नहीं होगा। Last date and time for generation of offline challan, ये भी आपका 8 अक्टूबर 2022 ही है। Last date and time for making online fee payment, ये आपका 9 अक्टूबर तक है, 9 अक्टूबर के रात के 11 बजे तक, उसके बाद नहीं होगा। Last date for payment through online through challan during working hours of bank, ये ऑफलाइन के लिए है, चालान के माध्यम से होता है, ये 10 अक्टूबर तक कर सकते हैं पेमेंट, ठीक है। मतलब ये पेमेंट दो तरह से होता है, ऑनलाइन भी ऑफलाइन भी। ऑनलाइन करना है तो आपको 9 तारीख तक करना होगा, ऑफलाइन करना है तो आप 10 तक पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन चालान जनरेट आपको 8 तारीख तक ही कर लेना है, उसके बाद चालान जनरेट नहीं होगा, आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे, आप फी जमा नहीं कर पाएंगे। हाँ, ऑनलाइन कर सकते हैं। आगे देखिए, date of windows for application form correction. Application form में अगर कुछ करेक्शन करना है, कुछ गलती हो गया, सुधार करना है, तो 12 अक्टूबर से 13 अक्टूबर तक 2 दिन का समय देगा आपको, उसमें करना होगा। साथ ही tentative schedule for tier 1 exam जो कि सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ये होगा दिसंबर 2022 में। ये लगभग यही रहता है, बहुत मुश्किल से चेंज होता है, जो फिक्स कर दिया सो कर दिया, ठीक है, इसमें कम ज़्यादा नहीं होता है। अब देखिए अलग-अलग जो पोस्ट है उसकी क्या क्वालिफिकेशंस हैं, एज क्या होगा, सबसे इम्पोर्टेंट वो है, ठीक है, एज में आप आते हैं कि नहीं आते हैं ये देख लीजिए। पहला पोस्ट है, पहला पे एक्चुअली पे लेवल है, लेवल 8 है, 47,600 से 1,51,100 तक ये पे लेवल है। इसमें दो पोस्ट हैं, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, ठीक है। ये ग्रुप बी का सर्विस होगा, गजेटेड होगा और नॉन मिनिस्ट्रियल होगा। इसका एज जो है ना 30 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नॉट एक्सीडिंग 30 ईयर्स, 30 साल से ज़्यादा नहीं। अगला पोस्ट भी सेम है, not exceeding thirty years. Second post है, second pay level actually level seven है, ये forty four thousand nine hundred से one lakh forty two thousand four hundred है, ठीक है। इसमें अलग अलग पोस्ट हैं जो आप देख पा रहे हैं, सभी का जो एज है वो अप टू थर्टी ईयर्स है, थर्टी ईयर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सब में आपको ये देखेंगे कि थर्टी ईयर्स से नीचे के हैं तो ये अप्लाई कर सकते हैं। आप में से जो तीस साल के से कम के उम्र के हैं वही आप लोग इसमें ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है, इसमें ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अगला है थर्ड नंबर पे, पे लेवल सिक्स पे thirty five thousand four hundred से one lakh twelve thousand four hundred तक, ये भी ग्रुप बी का ही सर्विस होगा। इसमें भी नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर्स लिखा हुआ है, यानी तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एक ये है, ये थर्टी टू ईयर्स दिया हुआ है, ठीक है। ये जनरल है, ये जनरल है। इसके साथ ही जो क्राइटेरिया होता है S C S T O B C के लिए, उसमें कुछ छूट मिल जाएगा आपको, ठीक है, वो अलग चीज़ है। जनरली बात ये है कि इतना मिल जाएगा। इसके बाद देखिए एज में कुछ यहाँ पे आपको रिलैक्स मिल जाएगा, है ना। देखिए एस सी एस टी के लिए पाँच साल छूट मिलेगा, ओ बी सी के लिए तीन साल छूट मिलेगा, पी डब्ल्यू डी इसके लिए दस साल का छूट मिलेगा जनरल के लिए, और अगर ओ बी सी का है तो तेरह साल मिलेगा, और ये एस सी एस टी में है तो पंद्रह साल का छूट मिल सकता है, एज में रिलैक्स मिल सकता है, ठीक है। साथ ही एक्स सर्विसमैन है तो उसके लिए भी तीन साल का छूट मिल सकता है। ये सब चीज़ें हैं। अब देखेंगे हम लोग essential education qualification as on eight ten two thousand twenty two, ठीक है। क्या क्या हो सकता है। जो पहला पोस्ट था अकाउंट ऑडिट ऑफिसर और अकाउंट ऑफिसर का, उसमें bachelor's degree from a recognised university होना चाहिए। क्योंकि ये सीजीएल है, ग्रेजुएशन लेवल का है, तो सभी में आपको यही देखने को मिलेगा कि आप में बैचलर्स डिग्री होना चाहिए, यानी कि आप ग्रेजुएट होना चाहिए। आठ दस दो हज़ार बाईस तक आप ग्रेजुएट हो जाना चाहिए, ठीक है। बेसिकली इसमें ये चीज़ें हैं, ये होना ही चाहिए तभी कर सकते हैं, बिकॉज ये सीजीएल है, कम ग्रेजुएशन लेवल का ये एग्ज़ाम है। अप्लाई कैसे करना होगा, तो सारा एप्लीकेशन जो ऑनलाइन मोड में होगा, वेबसाइट इसका दिया हुआ है S S C dot N I C dot in, इस पर क्लिक करेंगे तो सीधे आप पहुंच जाएंगे, वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। उसका जो प्रोसेस है अगर बोलिएगा तो हम बता देंगे कैसे करना है, कल से जब शुरू होगा तब ये। Exam fee, very good, exam fee देखिए इसमें भी सौ रुपया ही है। जिस तरह से जे एस एस सी सौ रुपये में कर रहा है, एस एस सी भी सौ रुपया ही फ़ी ले रहा है, ठीक है। जनरल के लिए, ओ बी सी के लिए, एस सी एस टी के लिए इसमें छूट मिल जाएगा, एस सी एस टी और वुमन वुमन के लिए छूट मिल जाएगा।
इन्हें फ़ी देना ही नहीं है एक्चुअली। एस सी एस टी और वुमेन कैंडिडेट को फ़ी देना ही नहीं है। अच्छा, मतलब सारा गुना लड़कों ने किया है। <laughs> चलिए, ये चीज़ें हैं, आप ऑनलाइन कर सकते हैं, भीम से कर सकते हैं, यूपीआई से कर सकते हैं। एप्लीकेशन को करेक्ट करने का यहाँ टाइम दिया हुआ है बारह दस से तेरह दस के बीच में, रात ग्यारह बजे तक, दो दिन। एग्ज़ाम सेंटर यहाँ दिया हुआ अलग अलग, आप जिस रीजन में आते हैं आप वहाँ का चूज़ कर सकते हैं। बेसिकली हम लोग ई आर का आते हैं तो हम लोग रांची, हज़ारीबाग ये सब सेंटर चूज़ कर सकते हैं। कलकत्ता भी चूज़ कर सकते हैं हम लोग। झारखंड के लिए स्टेट का अलग अलग दिया होगा। धनबाद, देखिए धनबाद भी है, है ना, ये ई आर के लिए है, ईस्टर्न रीजन के लिए है। इसमें धनबाद भी है, हज़ारीबाग, जमशेदपुर, रांची, बालासोर उड़ीसा चला गया ये, मतलब आपका झारखंड में ये चार जगह है, धनबाद, हज़ारीबाग, जमशेदपुर और रांची। झारखंड में चार जगह, बाकी सब अलग अलग जगह पर है, कोलकाता, दुर्गापुर, आसनसोल, गैंगटोक, संबलपुर, राउरकेला, कटक, भुवनेश्वर, पोर्ट ब्लेयर भी है। चलिए, ये बातें हुई। इसका एग्ज़ाम दो तरह से होता है, टायर वन और tier two. Tier one pass कीजिएगा तो टायर टू में आपको बुलाया जाएगा, और जो टायर वन क्वेश्चन रहेगा वो इस तरह से रहेगा। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग पच्चीस नंबर क्वेश्चन रहेगा, पचास नंबर रहेगा, यानी कि दो, एक क्वेश्चन का दो मार्क्स रहेगा, ठीक है। जनरल अवेयरनेस पच्चीस क्वेश्चन रहेगा, पचास नंबर का। संख्या का रहेगा, मैथ ये रहेगा पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर का। इंग्लिश रहेगा पच्चीस नंबर, पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर का, यानी कुल सौ क्वेश्चन रहेगा, दो सौ नंबर का रहेगा, और समय रहेगा एक घंटा मात्र, ठीक है। और एक घंटा बीस मिनट उसके लिए है जो स्क्राइब लेके आते हैं, जो हैंडीकैप्ड होते हैं, ठीक है, दिव्यांग होते हैं। और एक बात, इसमें नेगेटिव मार्किंग है, there will be negative marking point five zero four wrong answer काट लिया जाएगा, ठीक है। सभी जो है ये ऑब्जेक्टिव के रहेंगे, एमसीक्यू रहेंगे जैसे होते हैं, और दोनों जो हैं हिंदी और इंग्लिश में रहते हैं, ठीक है, एक्सेप्ट इंग्लिश जो कंप्रिहेंशन है उसको छोड़ के, वो सिर्फ इंग्लिश में रहेगा। इसके बाद टायर टू का आता है, इसका अलग मोड है, पहले टायर वन पास कीजिए फिर टायर टू देखेंगे हम लोग। ये कुछ जानकारी थी आपको बताना था, देख लीजिए इसको। यहाँ पर सिलेबस भी दिया हुआ है, ठीक है, टायर वन के लिए सिलेबस दिया हुआ है, क्या क्या है नहीं है। इस पीडीएफ को मैं telegram पे डाल दूँगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड करके सारा कुछ देख सकते हैं। telegram का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल रहता है।
चलिए इसको तैयारी कीजिए। अगर आप एलिजिबल हैं, थर्टी ईयर्स से कम आपका एज है या फिर थर्टी से ज़्यादा भी है और अगर आपको कोई छूट मिलता है तो इसको ज़रूर तैयारी कीजिए, ज़रूर भरिए। जेएसएससी का कोई भरोसा नहीं, एसएससी एग्ज़ाम ले लेता है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।